हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। आज की क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस क्लास में हम आज बताएँगे कि आपको Physics का पेपर जो है उसमें आप किस तरीके से copy को लिख कर आएँगे। पूरा पेपर पैटर्न आपको बताएँगे, आपको किस तरीके से copy लिखनी है, कहाँ पर ब्लैक पेन का यूज़ करना है, कहाँ पर ब्लू पेन का यूज़ करना है, पूरा पेपर पैटर्न आपको समझा देंगे। अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करते हैं तो आपके फुल मार्क्स आएँगे सत्तर में सत्तर। तो इसलिए सत्तर में सत्तर लाना है तो आपको इस तरीके से पेपर पैटर्न यानी इस तरीके से copy लिखकर आनी है। अगर आपको सत्तर में सत्तर लाने हैं तो वीडियो तक, वीडियो को एंड तक बने रहिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको पहले भी बता चुके हैं, Physics का पेपर जो होता है पांच खंडों में बटा होता है, आ, बा, सादा और या। ठीक है, सबसे पहला जो खंड होता है खंड आ, इसमें बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं एक नंबर वाले। तो इसमें आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको इसी तरीके से डाल लेना होगा अपनी copy में खंड आ और डालना होगा प्रश्नोत्तर संख्या पहले का का। ऐसा नहीं करते, काफ़ी बच्चे क्या करते हैं एक लाइन साइड से खींचते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं उत्तर वन, ठीक है, या इस तरीके से प्रश्न वन। तो आप ये वाली जो चीज़ है वो ना करें, क्योंकि इसलिए उत्तर वन डालेंगे तो ये तीन सौ एक लग रहा है, उत्तर टू डाला तो ये देखिए तीन सौ दो लग रहा है। तो ये वाला जो तरीका होता है ये गलत होता है। आपको क्या करना है, इसी तरीके से जैसा हमने लिखा हुआ है ऐसे ही आपको लिखना है। प्रश्नोत्तर संख्या पहले का का, मतलब जो भी आपका क्वेश्चन नंबर है उसका आपने क्या करना होगा, प्रश्नोत्तर संख्या लिख देनी है इस तरीके से, ठीक है। और सारे क्वेश्चन को सीरियल वाइज सॉल्व करिएगा तो ताकि जो एग्जामिनर हो उसको copy चेक करने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। ज़्यादा प्रॉब्लम होगी तो वो आपके मार्क्स काटेगा। तो अगर आप सारा काम बिल्कुल सही सही करेंगे सीरियल वाइज तो एग्जामिनर को copy चेक करने में आसानी भी रहेगी और आपका काम देखकर उसको इम्प्रेस भी हो सकता है। तो आपको यही करना है। सबसे पहले देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न है जो भी हमने डाल दिया, प्रश्न नंबर प्रश्नोत्तर संख्या पहले का का, जो भी आपका सही मार्क है, जो भी आपका ऑप्शन सही है उसको आपको लिखकर टिक कर देना है बस। इसी तरीके से देखिए दूसरा वाला भी टिक है। अब अगर आपकी Physics में न्यूमेरिकल आ जाते हैं, मतलब हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न में, तो क्या करना है, यहाँ पर तो देखिए हमने पूरा ये वाला सॉल्व कर रखा है, पर आपको ऐसा नहीं करना है, आपको रफली सॉल्व कर लेना है। जो copy का आपका सबसे लास्ट वाला पेज होता है वो रफ कार्य के लिए होता है, वो काट दिया जाता है। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, उसी लास्ट वाले पेज पे अपनी कैलकुलेशन को कर लेना है और जो आपका आंसर है तो उस आंसर को आपको क्या करना है, जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है उसमें आपको ऐसे ही प्रश्नोत्तर संख्या डाल के डायरेक्ट आपको आंसर करके टिक कर देना है। फिलहाल यहाँ पर तो हमने पूरा ही सॉल्व किया है ताकि आपको दिखा सके, लेकिन आपको क्या करना है, डायरेक्ट यहाँ पर इस तरीके से आंसर लिख के टिक कर दीजिएगा। अब ये देखिए, फिर उसके बाद हम आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पर, यानी खंड बा पर। ये भी एक नंबर के क्वेश्चन होते हैं। इसमें आपको क्या करना होगा, जैसे कि पहला क्वेश्चन में इसमें दे रखा है कि आपको विद्युतशीलता की विमीय सूत्र निकालना है, विमीय समीकरण क्या होता है इसका, तो आपको इस तरीके से निकालना होगा पूरा। तो ये एक नंबर में है, चाहे तो आप ऐसे दिखा दीजिए और चाहे तो आप डायरेक्ट इसकी जो विमा है वो आप वो भी आप लिखकर दिखा सकते हैं। दूसरे का खा है, अगर कभी आपसे कह दिया जाए कि किसी भी, अब देखिए यहाँ पर एक संबंध लिखा हुआ है कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और वैद्युत विभव में संबंध बताइए।
एक नंबर में क्वेश्चन आया है तो आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, जो हमने हेडिंग डाल दी है, हेडिंग डालने के बाद जो संबंध है उसको लिख दिया है। अब आप यहीं तक लिख कर नहीं छोड़ेंगे, जो भी आप संबंध लिख रहे हैं उस संबंध में, मतलब जो भी आपका फॉर्मूला है उस फॉर्मूले में क्या चीज़ है उसको जहाँ करके ज़रूर लिख दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तब आपको एक नंबर मिलता है, वरना हो सकता है अगर आपने केवल इतना लिखा जहाँ करके चीज़ों को नहीं बताया तो हो सकता है आपको आधा नंबर कट भी सकता है। तो इसलिए जहाँ करके ज़रूर बता दें। उसके बाद ये देखिए, अगर आपका कोई न्यूमेरिकल आता है तो आप कैसे लगाएंगे, सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया गया है वो सारी चीज़ें देखिए लिख ली कति बिल्कुल सफाई से। उसके बाद जो है जो पूछा गया है वो इस तरीके से क्वेश्चन मार्क लगा दिया है और फिर हमने फॉर्मूला लगाया और डायरेक्ट हमारा आंसर आ गया। देखिए पूरा पेपर पैटर्न आपको ऐसे ही फॉलो करना है, पूरा तरीका आपको हम बता रहे हैं कि किस तरीके से आपको copy लिखनी है। अब ये देखिए, अगर कोई नियम आता है, देखिए यहाँ पर तो पूरा पेपर हम आपको बता रहे हैं, जे बस आपको तरीका अपनाना है कि आप किस तरीके से लिखेंगे। हम आपको तरीका बता रहे हैं कि किस तरीके से आपको करना होगा ताकि आपके पूरे मार्क्स आ सकें। अब देखिए यहाँ पर कोई भी आपका नियम आ जाता है, जैसे यहाँ पर पर, एम्पियर का परिपथीय नियम है, ज़रूरी नहीं है कोई भी आपका नियम आता है, प्रमेय आती है, तो आपको क्या करना है, ये जो प्रमेय है वो आपको क्या करनी है, इन्वर्टेड कॉमा लगाकर ब्लैक पेन से आप दिखा दें ताकि वो एग्जामिनर को दूर से ही दिखे। ब्लैक पेन क्या होता है, वो दूर से ही दिखता है, अच्छा लगता है। तो जो भी प्रमेय है, नियम है, उसको आप ब्लैक पेन से लिख दें। कोई फॉर्मूला है तो उसको भी ब्लैक पेन यूज़ करके ही लिख सकते हैं। केवल आप ब्लू या ब्लैक पेन का यूज़ करके भी copy को अच्छा रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है आप बहुत सारे कलर लेकर जा रहे हैं, काफ़ी कलरों का यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसा मत करिएगा। बस आपको क्या करना है, दो पेन आप यूज़ कर सकते हैं, ब्लैक और ब्लू पेन, और साथ में अगर आप ज़्यादा चाहते हैं तो ब्लैक स्केच आती है, उसका आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ये प्रश्नोत्तर संख्या डालने के लिए और कोई भी आपका डायग्राम है उसे बनाने के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक डेफिनेशन थी, ये भी एक नंबर में, तो एक नंबर के लिए इतना काफ़ी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए दूसरे के चाप में निरोधी विभव पूछा गया था तो बता दिया है। अब बात आती है खंड सा यानी कि तीसरे की, ये आता है दो नंबर का क्वेश्चन। तो इसमें क्या करते हैं हम, इसमें दो नंबर के अकॉर्डिंग पूछा गया है कि कुलाम का आपको नियम लिखना होगा वैद्युत बल संबंधी, तो पूरा नियम लिख दिया है। अभी हम आपको बता भी चुके हैं कि कोई भी नियम है तो आप इन्वर्टेड कॉमा लगा के ब्लैक पेन से लिखें। देखिए इस तरीके से लिखेंगे तो नंबर मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। मतलब कि अगर आपको, अगर ये दो नंबर में क्वेश्चन आया है तो दो नंबर आपको एग्जामिनर पूरे देगा। इस तरीके से ज़रूर आप इस इस नियम को फॉलो करें। उसके बाद देखिए यहाँ पर किसी भी, यहाँ पर किसी का मात्रक है, मान है, तो आप उसको भी ब्लैक पेन से दिखाएं। फिर ये सारे क्वेश्चन आते हैं तीसरे का, का मतलब कि ये तीसरे नंबर का जो क्वेश्चन है वो सारे दो नंबर के आते हैं, तो दो दो नंबर के अकॉर्डिंग आप लिख दें। उसके बाद अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर यानी खंड दा, ये आता है पाँच नंबर का, मतलब सॉरी पाँच नंबर का नहीं तीन नंबर का। जो आपका क्वेश्चन नंबर चौथा मतलब जो खंड दा है इसमें दो क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन चार आता है, एक क्वेश्चन पाँच आता है, और दोनों ही क्वेश्चन के जितने भी क्वेश्चन इसमें से होते हैं वो तीन तीन नंबर के आते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन इसमें दे रखा है वैद्युत फ्लक्स के बारे में लिखिए, तो देखिए वैद्युत फ्लक्स के बारे में डिटेल में लिख दिया है, मात्रक जो है इसका जो राशि है और इसको किस, और इसका जो फॉर्मूला है, आप इसको किससे नोट करेंगे? ब्लैक पेन से दिखाएँगे, ठीक है? उसके बाद ये सारे क्वेश्चन जो है तीन तीन नंबर वाले हैं, ये यहाँ पर देखिए, आप क्या करेंगे अपने एग्ज़ाम में जब भी आप कोई चित्र बनाएँ तो अगर आप नहीं बना पाते हैं मतलब फ्री हैंड तो आप क्या करना होगा, पहले पेंसिल से बना लीजिए, फिर उसके बाद ब्लैक स्केच का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? पेंसिल से मत बनाकर आइएगा केवल, क्योंकि इसीलिए काफ़ी दिनों के बाद copy चेक होती हैं तो पेंसिल के डायग्राम मिट जाते हैं तो इसीलिए आपको क्या करना है, ब्लैक स्केच का यूज़ करना है डायग्राम के लिए। उसके बाद हम बात करेंगे, अब क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव भी बता चुके हैं किसमें आता है, तीन नंबर में आता है। अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रखा है, न्यूमेरिकल बता दिया किस तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले जो दे रखा है उसको नोट कर लिया है, उसके बाद जो भी पूछा गया है यानी एफ पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में, तो फॉर्मूला लगा के हमने एफ का मान निकाल लिया। और कोई भी न्यूमेरिकल आए तो आप उसमें यूनिट जरूर लास्ट में लिख दे, जैसे कि हमारा यहाँ पर फोर्स कहा जा रहा है तो यूनिट इसकी सेंटीमीटर हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको न्यूमेरिकल्स को लगाना है, सभी लिखे भी हुए हैं। ये पूरी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम पर भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए Depth Study को, ये पूरी पीडीएफ वहीं पर अपलोड कर दी जाएगी। अब हम बात करेंगे खंड या, ये खंड होता है पूरा लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। इसमें चार लॉन्ग आपको करने होते हैं, दिए होते हैं टोटल आठ लॉन्ग, आठ में से चार ही करने होते हैं और एक लॉन्ग पाँच नंबर का आता है, यानी कुल मिलाकर बीस नंबर के केवल लॉन्ग है। अगर आप लॉन्ग भी कर कर आते हैं तो भी आपके नंबर जो है काफ़ी अच्छे बन सकते हैं। अगर केवल पास होना चाहते हैं तो लॉन्ग अच्छे से पढ़ कर जाइएगा और ऑब्जेक्टिव और एक दो नंबर वाले क्वेश्चन तो सभी कर ही लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला देखिए, इसमें क्वेश्चन नंबर में सिक्स यानी लॉन्ग में यहाँ पर न्यूमेरिकल दे रखा है, वही चीज़ करी गई है। ये देखिए सारी चीज़ें जो दे रखी थी क्वेश्चन में उनको नोट कर लिया है, जो पूछा जा रहा है वो सारा अलग से नोट करके दिखाया है ब्लैक पेन से। फिर इनके अकॉर्डिंग जो भी पूछा जा रहा है फॉर्मूला लगा लगा के हमने क्या किया है, सॉल्व कर दिया है। ऐसा ही पैटर्न आपको यूज़ करना है। अब ये देखिए इसके अथवा में क्वेश्चन दे रखा है समांतर प्लेट संधारित्र का, कितना सफाई से ये देखिए ब्लैक पेन से आपको इसी तरीके से चित्र बनाना है और थ्योरी जो है वो आप इस तरीके से करते रहेंगे। अब सेवन नंबर क्वेश्चन ये भी लॉन्ग में आया हुआ है। अब यहाँ से जितने भी क्वेश्चन आएंगे सिक्स टू नाइन, ठीक है, ये चारों ही लॉन्ग क्वेश्चन है और लॉन्ग बता दिया है, पाँच नंबर में आते हैं। अगर आप ये सारा पैटर्न फॉलो करते हैं तो आपके चांसेस हैं अच्छे नंबर आने के। अच्छे का मतलब है नाइन्टी प्लस नंबर, यानी कि अगर आप पूरा, अगर पूरा हंड्रेड में हंड्रेड का पेपर करके आएंगे, मतलब आपके सौ में सौ का अगर आप करके आते हैं तो चांसेस आपके होते हैं नाइन्टी फाइव प्लस नंबर आने के। तो आशा करते हैं पूरा क्लास आपको अच्छे से समझा पाए होंगे। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम पर जाकर भी ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पर सारे पीडीएफ नोट्स अपलोड किए जाते हैं। इस क्लास में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।